हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं transfer of property act 1882। हम ये एक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें मैं सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन के बारे में थोड़ा सा बताऊंगी और इसके बाद मैं आपको इसके चैप्टर्स याद करवाऊंगी। अब चैप्टर्स याद करने से पहले हमें इसका एक जो है ऑब्जेक्ट पता होना चाहिए, ठीक है, कि ऑब्जेक्ट TPA का क्या है। तो सिंपल ऑब्जेक्ट है इसका कि ट्रांसफर क्या होगा, transfer by act of parties को ही ये गवर्न करेगा। ऑपरेशन ऑफ लॉ कई तरह से ट्रांसफर होता है प्रॉपर्टीज़ का, जैसे आप फैमिली के हो, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के हो, ठीक है, उसमें आपके पास कोई प्रॉपर्टी आ जाती है पार्टीशन के थ्रू, ये सब इसको गवर्न नहीं करता है, ठीक है। सिर्फ कैसे गवर्न करता है, अगर आपने मुझे क्या किया है, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की है ट्रांसफ़र डीड के थ्रू, तो उसको ये गवर्न करता है। तो हमें इसके ऑब्जेक्ट से ये समझ में आता है कि इसमें क्या गवर्न नहीं किया जाता है पर्सनल लॉ के थ्रू अगर कोई ट्रांसफ़र हुआ है तो, ठीक है। एंड इसमें लास्ट लाइन एक बार आप इसकी पढ़ लो, the act therefore does not govern the transfer of property through auction, insolvency proceedings, acquisitions etcetera. अब ये तो कंप्लीट हो गया हमारा अनइंटरेस्टिंग सा पार्ट जो कि बहुत ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, ठीक है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए है। सबसे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग वाली चीज़ और सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ आती है TPA में जब हम लोग उसे स्टार्ट करते हैं, वो है चैप्टर्स याद करने में। तो अब देखो आपके सामने क्या आ गए सारे चैप्टर्स। कितने चैप्टर हैं? आठ चैप्टर हैं, ठीक है। जनरली क्या माना जाता है कि आपके पास एक प्रॉपर्टी है, आपके पास सात जन्म है, पर ये जो प्रॉपर्टी है आपके पास सात जन्म तक रहेगी नहीं, ठीक है। तो उससे आप सात आपको याद हो गया, प्लस वन, ठीक है, क्योंकि प्रीलिमिनरी क्या है, एक मिसलेनियस टाइप का चैप्टर है, तो सेवन प्लस वन यानी कि टोटल कितने चैप्टर्स हो गए आपके, एट। अब सेकंड इशू आता है चैप्टर नंबर्स याद करने का, कि अब आपको चैप्टर के नाम याद करने हैं, ठीक है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में चैप्टर के नाम याद करना सबसे एक बड़ा इशू हो जाता है। तो सबसे पहला चैप्टर कौन सा है, प्रीलिमिनरी, जो कि हर किसी को एक तरह से याद रहता है, ठीक है। और क्योंकि इस चैप्टर का नाम है, सॉरी, इस सब्जेक्ट का नाम है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, तो इसका जो सबसे पहला सेकंड चैप्टर आ जाता है प्रीलिमिनरी के बाद, वो है transfer of property by act of parties, जो कि मैं आपको ऑब्जेक्ट में ही बता चुकी हूँ, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ जो है आपको tricks के पहले पता होनी चाहिए। पहला है प्रीलिमिनरी, दूसरा है ट्रांसफर, ठीक है, बाय इटसेल्फ। अब मैं इसके आगे जो आपको इनिशियल्स लिखवाऊंगी वो आप एक बार लिख लेना अपने सामने, और उसके बाद जब आप उसको फॉर्मुलेट करोगे तो आपको ट्रिक समझ में आएगी। तो सबसे पहला क्या है इसके बाद, चैप्टर नंबर थ्री सेल्स, तो एस को आप साइड पे लिख लो। नेक्स्ट इसके बाद क्या होगा, मॉर्गेजेस, तो अब आप एम को भी साइड पे लिख लो। थर्ड इसके बाद आपका कौन सा चैप्टर आ जाता है, लीज, यानी कि फिफ्थ चैप्टर है लीज, ठीक है। तो अब इस एल को भी साइड में लगा के लिख दो। नेक्स्ट इसके बाद चैप्टर आता है चैप्टर नंबर सिक्स जो है एक्सचेंजेस, ठीक है, ऑफ एक्सचेंजेस, तो ई को जो है आप साइड पे अलग से लिख लो। इसके बाद सेकेंड लास्ट यानी कि सेवन चैप्टर आता है ऑफ गिफ्ट, ठीक है, तो उसके बाद जी को भी आप एस एम एल ई के साथ लिख लो। और उसके बाद फाइनल यानी कि एट चैप्टर आ जाता है ऑफ एक्शनेबल क्लेम्स, यानी कि एक्शनेबल क्लेम्स का ए जो है वो यहाँ साइड पे लिख लो। तो आपने S M L E G A जो है साइड पे लिख लिया होगा, और S M L E G A को पढ़ोगे आप अगर हिंदी में तो क्या लगता है, संभलेगा, यानी कि प्रॉपर्टी क्या होगी, संभलेगी, यानी कि संभलेगा, ठीक है। तो इससे आपको जो है सारे चैप्टर्स याद हो जाएंगे। नेक्स्ट इसके बाद हम मूव करते हैं इसके चैप्टर्स में कितने कितने सेक्शंस आते हैं वो याद करके हम इस वीडियो को कंप्लीट करते हैं।
अब देखो, मैंने आपको बता दिया कौन कौन सा चैप्टर कौन कौन सा है। सबसे पहले प्रीलिमिनरी आता है। प्रीलिमिनरी में सेक्शन नंबर वन से लेकर के सेक्शन नंबर फोर तक है, ठीक है। ये बहुत बेसिक सी चीज़ है, इसे आज सच याद करने की उतनी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको एक तरह से पता ही होगा। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं टी, यानी कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में, ठीक है। अब ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में क्या है, सेक्शन नंबर फाइव से लेकर के फिफ्टी थ्री है। अब इसको देख लो आपको कैसे याद करना है। देखो फाइव तो आपको पता ही होगा, फिर इसके बाद फिफ्टी थ्री कैसे आपको याद हो जाएगा। मान लो फाइव आपने ऐसे बनाया तो इधर ये लगा दो, ठीक है। तो फाइव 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 ये बनाओ और इधर ये लगा दो, बीच में डैश लगा दो, ठीक है। तो आपका बन गया फाइव से लेकर के फिफ्टी थ्री। ये हो गया हमारा फर्स्ट सेट कंप्लीट, ठीक है, यानी कि जिसमें हमने प्रीलिमिनरी और ट्रांसफर किया है। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट पे S M L E G A, यानी कि समलेगा। अब देखो समलेगा में हम लोग दूसरी ट्रिक यूज कर रहे हैं जिसमें क्या है कि कितना कितना डिफरेंस क्रिएट होता है, ठीक है। तो एस लगा दो, एम में क्रॉस कर दो, एल में क्रॉस कर दो, एस ई जी ए सेगा, ठीक है। सेगा को हम लोग ध्यान देते हैं। एस पे है चार, ई पे है चार सेक्शंस, जी पे है आठ और ए पे है आठ सेक्शंस, ठीक है। यानी कि ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो सेक्शंस क्या है, दो दो के बाद बढ़ बढ़ गए हैं। एस में चार है, सेल में चार है, ठीक है, ई में यानी कि एक्सचेंज में चार है, गिफ्ट में आठ है, गिफ्ट बढ़ा देते हो आप, और एक्शनेबल क्लेम्स में भी आठ है, ठीक है। अभी हमको ये पता चल गया है, ठीक है, इस पे स्टेबल रहना। अब हम चलते हैं एस और ई पे, ठीक है। सबसे पहले ये वाला सेट देखते हैं। हमें पता चल गया कि एस के ऊपर जो टी था वो किस पे कंप्लीट हो रहा था, 53 पे। तो हमें पता ही है किस पे कंप्लीट होगा, 54 से स्टार्ट होगा ये। इसमें चार सेक्शन है, चार सेक्शंस कैलकुलेट करो तो कितना हो गया ये 57। ये हमें समझ में आ गया। नेक्स्ट इसके बाद हम आ जाते हैं एक्स, एक्स लीज पे, ठीक है। अब आपको एक चीज जो है वो याद रखनी होगी, वो है कि लीज जो है वो 105 से स्टार्ट होता है। ये आपको क्यों याद रखनी होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 105 जो है एक होल, एक नंबर है ऐसा जो आपको इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। लीज जो है 105, ठीक है। लीज जैसे आप लोग किसी के घर की लीज लेते हो, किसी के दुकान की लीज लेते हो, तो आप 105 से याद कर लेना उसे। मान लो किसी की दुकान की कोई लीज है, उसको 105 यानी कि 105 ऐसे याद कर लो तो इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। मैंने इतनी बार बोल दिया है, अब तक याद हो ही जाना चाहिए। तो हमें ये पता चल गया कि ये 54 से है, 57 पे एंड होती है और ये 105 से शुरू होती है। तो हम ये देख सकते हैं कि मॉर्गेजेस, देखो मॉर्गेजेस में बहुत सारे सेक्शंस आते हैं, 46, 47 सेक्शंस आते हैं। तो हमें ये पता चल जाएगा कि ये जो है ये 58 से स्टार्ट होगा और 104 पे कंप्लीट होगा। क्यों? क्योंकि हमें इसका एंडिंग नंबर और इसका स्टार्टिंग नंबर पता चल चुका है। अब लीज में हमने एक चीज तो याद कर ली कि 105 से स्टार्ट होगा। हमें दूसरी चीज और याद करनी होगी कि या देखो दो चीजें हैं, या तो 13 याद कर लो या तो ये याद कर लो 117। लीज जो है 117 पे कंप्लीट होगा। अगर आप सिर्फ लीज वाला पोर्शन याद कर लोगे तो आपके लिए चीजें बहुत ईजी हो जाएंगी, ठीक है, कि 105 से स्टार्ट हुआ, 117 पे कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं एक्सचेंज। हमें पता है ये 117 पे एंड हुआ है तो ये 118 से शुरू होगा और इस पे कितने नंबर गिनने हैं हमको, चार, ठीक है। तो कितना हो गया 121।
उसके बाद जी यानी कि गिफ्ट, गिफ्ट भी ऐसे ही है, ये 121 से एंड हुआ है तो ये 122 से शुरू होगा। इसमें कितने हैं, 8, तो 8 प्लस ये कितना हो गया, वन सॉरी 129, ठीक है, कैलकुलेट करो, ठीक है, 129 हो गया। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है ए यानी कि एक्शनेबल क्लेम्स। हमें ये पता चल गया 129 पे एंड हुआ है, ये किससे स्टार्ट होगा, 130 से, और इस पे कितने हैं, 8 सेक्शंस हैं, इसमें कितना एंड होगा, 137 पे ये एंड हो जाएगा। तो I hope ये आपको समझ में आया हो, ठीक है। एक बार फिर से मैं आपको बता देती हूँ, टी जो है 5 से लेकर के 53 में एंड होता है, 53 हमें पता चल गया कैसे बनाना है, ठीक है, 5 5 5 इस डिजाइन से बनाओ कि 5 का 3 भी हो जाए, ठीक है। फिर ये पा-, 53 पे एंड हुआ है तो ये क्या होगा, 54 से लेकर के 57 क्योंकि 4 है इसमें, ये 58 से लेकर के 104 क्योंकि ये 57 पे एंड हुआ है और ये 105 पे स्टार्ट हुआ है। फिर इसके बाद ये 117 क्योंकि ये आपको याद करना है, कुछ तो रटना ही पड़ेगा, पूरा रट, रटवा नहीं रही हूँ पर कुछ तो रटना पड़ेगा। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है एक्सचेंज, ई से 118 से लेकर के 121 क्योंकि यहाँ पे 4 है, 121 पे खत्म हुआ है तो ये क्या होगा 122। मैंने ये सीरीज भी आपको याद करवा दी है, इसलिए मैं आपको ये कुछ रटना नहीं है, ये सिर्फ एक लॉजिक लगाना है, ठीक है। 122 से लेकर के 129 तक क्योंकि 8 है इसमें, और 130 से लेकर के 137 क्योंकि 8 है इसमें। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। देखो मैंने इसमें बहुत ज़्यादा जनरल इंट्रोडक्शन नहीं दिया है, वो और सारी वीडियोस में मिल जाएगा, बट मैंने इसमें आपको सारी की सारी tricks बताई हैं। तो अगर आपको tricks अच्छी लगती हैं तो please do like, share, comment and please do subscribe this channel. Thank you.